पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamata banerjee ने दिल्ली में नीति आयोग की बैठक में हिस्सा लिया, लेकिन थोड़ी ही देर में mamata banerjee ने वॉकआउट कर दिया। mamata banerjee नीति आयोग हटाने और योजना आयोग लाने की बात कह रही हैं। बैठक से बाहर निकलने के बाद mamata banerjee ने आरोप लगाया कि मीटिंग में उनका अपमान किया गया है। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार को राज्य सरकारों के साथ भेदभाव नहीं करना चाहिए। वे मीटिंग में बोलना चाहती थी, लेकिन उन्हें केवल पाँच मिनट बोलने की अनुमति दी गई। इस वजह से वे मीटिंग से वॉकआउट कर गई। उनका इस तरह से मीटिंग से निकलने की वजह सच में यही थी या फिर पहले से सोचा समझा गया कोई साजिश? तो क्या है पूरा मामला, देखेंगे इस स्पेशल स्टोरी में। नमस्कार, आप देख रहे हैं capital tv, मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। नीति आयोग को हटाने की मांग mamata banerjee को पड़ गया महंगा, हो गई घोर बेइज्जती, निकलना पड़ा मीटिंग से बाहर। प्रधानमंत्री narendraModi ने शनिवार को नीति आयोग की बैठक को संबोधित किया। इस दौरान पीएम मोदी ने कहा कि देश को दो हज़ार सैंतालीस तक विकसित राष्ट्र बनाना हर भारतीय की महत्वाकांक्षा है और राज्य इस लक्ष्य को हासिल करने में प्रमुख भूमिका निभा सकते हैं, क्योंकि वे लोगों से सीधे जुड़े हुए हैं। इस बैठक का कांग्रेस पार्टी और इंडिया गठबंधन के कई दल ने विरोध किया। वहीं तृणमूल कांग्रेस प्रमुख और पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamata banerjee इंडिया गठबंधन के विरोध से नीति आयोग की बैठक में शामिल हुई। हालांकि वो बैठक के बीच में ही छोड़कर चली गई। बैठक से बाहर निकलने के बाद mamata banerjee ने आरोप लगाया कि मीटिंग में उनका अपमान किया गया है। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार को राज्य सरकारों के साथ भेदभाव नहीं करना चाहिए। वे मीटिंग में बोलना चाहती थी, लेकिन उन्हें केवल पाँच मिनट बोलने की अनुमति दी गई। उनसे पहले लोगों ने दस से बीस मिनट तक बात की। पश्चिम बंगाल की सीएम ने कहा कि वे विपक्ष की एकमात्र सदस्य थी जो मीटिंग में भाग ले रही थी, लेकिन फिर भी उन्हें बोलने की अनुमति नहीं दी गई और ये अपमानजनक है। mamata banerjee ने कहा कि मैं बोल रही थी और मेरा माइक बंद कर दिया गया। मैंने कहा कि आपने मुझे क्यों रोका, आप भेदभाव क्यों कर रहे हैं? मैं बैठक में भाग ले रही हूं, आपको खुश होना चाहिए। इसके बजाय आप अपनी पार्टी और अपनी सरकार को और अधिक गुंजाइश दे रहे हैं। विपक्ष से केवल मैं ही हूं और आप मुझे बोलने से रोक रहे हैं।
ये न केवल बंगाल का अपमान है बल्कि सभी क्षेत्रीय दलों का भी अपमान है। नीति आयोग की बैठक में नहीं बोलने के लिए पश्चिम बंगाल की सीएम mamata banerjee के आरोपों पर कांग्रेस नेता Adhir Ranjan Chowdhury ने उन्हें खूब लताड़ा है। नीति आयोग की बैठक को लेकर mamata banerjee जो बातें कह रही हैं, मुझे लगता है कि वे झूठ बोल रही हैं। ये बहुत आश्चर्य की बात है कि किसी राज्य की सीएम को बोलने नहीं दिया जाएगा। mamata banerjee जानती थी कि वहां क्या होने वाला है, उनके पास स्क्रिप्ट थी। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि विपक्षी कार्यकर्ताओं के प्रतिनिधियों को पीट-पीट कर या रिश्वत देकर जबरन अपनी पार्टी में शामिल किया जाता है। अगर कोई उनकी बात सुनने से इनकार करता है तो उसे मार दिया जाता है। जलपाईगुड़ी में हमारे कार्यकर्ता को पेड़ से बांधकर बेरहमी से मार दिया गया। mamata banerjee जब दिल्ली आती हैं तो संत बन जाती हैं, लेकिन उनकी पार्टी बंगाल में शैतान बन जाती है।
खुद के घर में युद्ध, ममता के कट्टर प्रतिद्वंदी अधीर।
बता दें कि साल 2024 के लोकसभा चुनाव में Adhir Ranjan Chowdhury बहरामपुर से तृणमूल कांग्रेस के उम्मीदवार और पूर्व क्रिकेटर यूसुफ पठान के हाथों पराजित हुए थे। हालांकि mamata banerjee के खिलाफ उनकी बयानबाजी अभी भी जारी रहती है। इसके पहले भी Adhir Ranjan Chowdhury ने mamata banerjee को लेकर बयान दिया था, जिस पर कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने उन्हें चेतावनी भी दी थी और कहा था कि पार्टी में रहने पर पार्टी की नीतियों का पालन करना ही पड़ेगा। mamata banerjee की पार्टी टीएमसी फिलहाल इंडिया गठबंधन में शामिल है। वहीं आपको बता दें कि नीति आयोग की बैठक से इंडिया गठबंधन ने बहिष्कार करने का निर्णय लिया था।
ममता का नीति आयोग पर निशाना।
mamata banerjee ने नीति आयोग पर निशाना साधते हुए कहती हैं कि नीति आयोग के पास कोई शक्तियां नहीं हैं, ये राज्य सरकारों के साथ समन्वय में काम नहीं करता है। जब उनसे सवाल किया गया कि नीति आयोग की मीटिंग में इंडिया ब्लॉक के कई और मुख्यमंत्री भाग नहीं ले रहे हैं, इस पर mamata banerjee कहती है, मैं न केवल बंगाल के लिए बल्कि इंडिया गठबंधन या इंडिया ब्लॉक शासित राज्यों का मुद्दा उठाऊंगी। वहीं बीजेपी पर निशाना साधते हुए mamata banerjee ने कहा, वो बंगाल को बांटने की कोशिश कर रहे हैं। बीजेपी के किसी नेता ने असम को बांटने को कहा था, किसी ने बिहार को बांटने को कहा था। मैं उन्हें गैंग नहीं कहूंगी क्योंकि ये असंसदीय शब्द है, बल्कि मैं उन्हें टुकड़े टुकड़े मंच कहूंगी।
बनर्जी खुद फंसी अपने ही जाल में।
भाजपा के पास जनादेश नहीं।
टीएमसी प्रमुख बनर्जी ने कहा कि भाजपा ने सरकार तो बना ली है, लेकिन उनके पास जनादेश नहीं है। 2014 में भाजपा के सत्ता में आने के बाद ये पहला मौका है जब उन्होंने एकल पार्टी की सरकार नहीं बनाई है। अब बनर्जी के इस कटाक्ष से उन्होंने खुद ही ये साबित कर दिया है कि भारतीय जनता पार्टी 2024 चुनाव में थोड़ा जरूर डगमगाई है, वैसे वे बहुत ही स्ट्रांग पार्टी है। आगे बनर्जी ने कहा कि अपनी मजबूरियों के कारण भाजपा नीति राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन यानी कि राजग ने राजनीति रूप से बहुत पक्षपाती बजट पेश किया है, जिसने विपक्षी दलों के शासन वाले राज्यों को उनके अधिकारों से वंचित कर दिया है।
ममता के हैं कई भ्रम, एनडीए मजबूरी में गठबंधन सरकार में।
एनडीए सरकार पर mamata banerjee ने कहा कि उन्होंने सरकार तो बना ली है, लेकिन उनके पास लोगों का जनादेश नहीं है। अगर आप जनादेश को देखें, इंडिया ब्लॉक के पास कुल मिलाकर इक्यावन प्रतिशत वोट शेयर है और एनडीए के पास सिर्फ छियालीस प्रतिशत वोट शेयर है। एनडीए सरकार आपसी लड़ाई से गिर जाएगी, वे आपस में ही लड़ेंगे, बस इंतजार करें और देखें। बीजेपी गठबंधन की राजनीति में विश्वास नहीं करती है, वे मजबूरी में गठबंधन सरकार में है। mamata banerjee ने कहा कि महाराष्ट्र में उद्धव और उनका गठबंधन अच्छा प्रदर्शन करेगा, हरियाणा में बीजेपी हार जाएगी, झारखंड में हेमंत सोरेन फिर से जीतेंगे, बिहार के लिए मैं अभी कुछ नहीं कह सकती। क्षेत्रीय दलों को फिर से प्रमुखता के साथ सामने आना चाहिए।
नीति आयोग क्या है?
अब मैं आपको बताती हूं कि नीति आयोग क्या है। नीति आयोग या फिर National Institution for Transforming India Bharat सरकार का एक नीति थिंक टैंक है जो सरकार के विभिन्न कार्यक्रमों और नीतियों के बारे में जानकारी प्रदान करता है। नीति आयोग केंद्र और राज्य सरकारों के साथ-साथ केंद्र शासित प्रदेशों को भी प्रासंगिक सलाह देता है। इस संस्था का गठन साल 2015 में केंद्रीय मंत्रिमंडल के एक प्रस्ताव के माध्यम से किया गया था और इसकी अध्यक्षता भारत के माननीय प्रधानमंत्री और सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के मुख्यमंत्रियों के साथ-साथ अन्य केंद्र शासित प्रदेशों के विधानसभाओं और उपराज्यपालों द्वारा की जाती है। नीति आयोग भारत सरकार द्वारा प्रस्तुत दीर्घकालिक नीतियों और कार्यक्रमों के लिए रणनीति तैयार करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इस संस्था ने 1950 में स्थापित योजना आयोग का स्थान लिया। ये कदम उठाकर भारत सरकार का उद्देश्य सभी राज्यों को एक साथ मिलाकर राष्ट्रीय हित में काम करने के लिए एक साझा मंच प्रदान करने का था। साथ ही लोगों की जरूरतों को बेहतर तरीके से पूरा करना भी था।
क्या है नीति आयोग के उद्देश्य?
राष्ट्र और लोगों की सेवा के लिए सभी राज्यों को एक साथ काम करने के लिए एक साझा मंच प्रदान करके सहकारी संघवाद को बढ़ावा देना। नीति आयोग मानता है कि एक मजबूत राष्ट्र मजबूत राज्यों से बनता है। समाज के उन क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित करना जो आर्थिक विकास और प्रगति से अनिवार्य रूप से लाभान्वित नहीं हुए हैं। राष्ट्र और उसके लोगों की बेहतरी के लिए नीतियों और कार्यक्रमों के लिए रणनीति तैयार करके राष्ट्रीय विकास को प्राथमिकता देना, ग्राम स्तर पर प्रगतिशील योजनाएं विकसित करना तथा उन्हें उच्च सरकारी स्तर तक संप्रेषित करना, अंतरक्षेत्रीय और अंतर विभागीय मुद्दों के समाधान के लिए एक साझा मंच प्रदान करना, केंद्र, राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को सलाह प्रदान करना और प्रमुख हितधारकों और राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय थिंक टैंकों के बीच साझेदारी को प्रोत्साहित करना, सरकारी नीतियों और कार्यक्रमों के कार्यान्वयन की निगरानी और मूल्यांकन करना, नई नीतियों के कार्यान्वयन के लिए प्रौद्योगिकी उन्नयन और क्षमता निर्माण पर ध्यान केंद्रित करना, राष्ट्रीय विकास एजेंडे पर ध्यान केंद्रित करना। तो ये था नीति आयोग का पूरा एजेंडा और आज जो कुछ भी नीति आयोग की बैठक में हुआ ये पूरी कहानी मैंने आपको बता दी। तो फिलहाल मेरे साथ स्टोरी में इतना ही। देश और दुनिया के तमाम खबरों के लिए देखते रहें capital tv. नमस्कार।